हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका SWAPNIL CURRENT AFFAIRS हमारे यूट्यूब चैनल पर। और यहाँ पर NVS के लिए जो रिक्रूटमेंट निकली हुई है उसके लिए हम लोग यहाँ पर आवेदन करेंगे step by step for lab attendant. Lab attendant इस पोस्ट के लिए तो सबसे पहले आपको ऑफिशियल वेबसाइट पर आ जाना है। यहाँ पर हम लोग इसे क्लोज कर देंगे और यहाँ पर आप स्क्रॉल होते हुए देखने को मिलेगा। सबसे पहले हम लोग इसे फिर से स्क्रॉल होने को करेंगे तो यहाँ पर आप देख पाओगे मॉडिफिकेशन ऑफ इंस्ट्रक्शन दिया गया, इसे हम लोग जाने देंगे। एंड इसके बाद में आपको यहाँ पर स्क्रॉल होते हुए दिखेगा apply for the non teaching post का एक नोटिस यहाँ पर दिखेगा, तो वहाँ पर आपको क्लिक करना है। Link to apply for various non teaching post, तो यहाँ पर हम लोग क्लिक करेंगे। यहाँ पर क्लिक करने के बाद में the link leads you to external website इस तरीके का मैसेज आएगा, तो हम लोग इसे ओके कर देंगे। ओके करने के बाद में यहाँ पर 10 फरवरी जो है लास्ट डेट होगी, तो 10 फरवरी तक आपको इंतज़ार बिल्कुल भी नहीं करना है। जल्द से जल्द यहाँ पर आपको एप्लीकेशन जो है वो सबमिट कर देना है, क्योंकि वेबसाइट जो है वो काफ़ी प्रॉब्लम करती है आने वाले समय में। तो यहाँ पर हम लोग चेकबॉक्स पर क्लिक कर देंगे, स्टार्ट बटन पर आपको क्लिक कर देना है। इसके बाद में एक पेज जो है वो लोड होगा, इसे लोड होने देना है एंड काफ़ी फास्ट ये लोड हो चुका है। एंड then यहाँ पर हम लोग इसे क्लोज़ कर देंगे। क्लोज़ करने के बाद में सबसे यहाँ पर जो है पोस्ट जो है आपको यहाँ पर दे देना है। तो सबसे पहले हम लोग यहाँ पर Lab Attendant के लिए अप्लाई कर रहे हैं, तो Lab Attendant ग्रुप सी की ये पोस्ट है। पोस्ट कोड यहाँ पर आ जाएगा, आपका नाम यहाँ पर डाल देना है, जो भी आपका नाम होगा वो यहाँ पर आपको डाल देना है। मोबाइल नंबर यहाँ पर जो भी आपका मोबाइल नंबर होगा यहाँ पर री इंटर कर देना है मोबाइल नंबर। एंड then यहाँ पर आपका ईमेल एड्रेस आ जाएगा। ईमेल एड्रेस डालने के बाद में कंफर्म ईमेल एड्रेस कर देंगे। एंड then यहाँ पर कहा गया है जो कैप्चा है वो यहाँ पर हम लोग दे देंगे। एंड then इसे सबमिट बटन पर क्लिक कर देना है। ध्यान देना है सबसे लास्ट वाला जो डब्लू है वो यहाँ पर कैप्स लॉक में है, तो आपका भी सबसे जो लास्ट में यानी इनमें से कोई भी एक डिजिट जो है वो कैप्स लॉक में यहाँ पर हो सकता है। Then इसे हम लोग यहाँ पर सबमिट करने के लिए सबमिट पर क्लिक करेंगे। एंड then यहाँ पर मैसेज आया हुआ है the information once submitted can not be modified, click on okay if you have verified the information. तो यहाँ पर ओके कर देना है। ओके करने के बाद में ये पेज जो है वो फिर से लोड हो जाएगा। लोड होने के बाद में आपका एप्लीकेशन नंबर यहाँ पर सेव हो जाएगा। तो इस एप्लीकेशन को आपको कॉपी करके रखना है या फिर आप इसका फ़ोटो भी ले सकते हो। तो यहाँ पर हम लोग इसे जो है पेस्ट कर देते हैं। इसे नोट डाउन करने के बाद में क्लोज कर देंगे। क्लोज करने के बाद में जैसा कि आप यहाँ पर देख पाओगे GO TO APPLICATION का यहाँ पर कोई भी ऑप्शन नहीं आ रहा है। तो सबसे पहले आपको यहाँ पर लॉग आउट कर देना है, ठीक है। लॉग आउट करने के बाद में आपका, आपको जो है मेल यहाँ पर चेक करना होगा। तो आपके मेल्स जो है अभी सबसे पहले मैं अपना मेल चेक कर लेता हूँ।
तो गाइस एक बारी लॉग आउट करने के बाद में यहाँ पर आपको जो ईमेल आईडी आया होगा तो उस ईमेल आईडी में आपको जो है एप्लीकेशन सीक्वेंस नंबर मतलब यूज़र आईडी यहाँ पर आया होगा। तो यहाँ पर सबसे पहले कैप्स लॉक में आपको यहाँ पर NVS डालना है एंड उसके बाद में जो भी यहाँ पर आपको ईमेल आईडी में लॉगिन आईडी एंड पासवर्ड आया हुआ है वो यहाँ पर इंटर कर देना है। तो यहाँ पर हम लोग इंटर कर देते हैं एंड यहाँ पर पासवर्ड भी आपको आया होगा तो वो भी आपको एक बार यहाँ पर इंटर कर देना है। तो सिक्स डिजिट का यहाँ पर आपको पासवर्ड आया होगा। उसके बाद में यहाँ पर जो कैप्चा इमेज दिया हुआ है उसे यहाँ पर एक बार डाल देना है एंड then login button पर आपको क्लिक कर देना है। तो जैसे कि आप देख पा रहे होंगे यहाँ पर लॉगिन हो रहा है, इसे सेव करने के लिए कहा जा रहा है तो इसे हम लोग अभी फ़िलहाल के लिए नहीं कर देंगे। एंड then इसके बाद में यहाँ पर आपको GO TO APPLICATION का यहाँ पर FORM दिखेगा, ठीक है, GO TO APPLICATION FORM. तो यहाँ पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे कि आपको पता है हमने जिस पोस्ट के लिए यहाँ पर अप्लाई किए थे वो था Lab Attendant ग्रुप सी के लिए। तो पोस्ट कोड यहाँ पर दिया गया है, application sequence number, candidates name, यहाँ पर सारी डिटेल्स आ चुकी है। Then यहाँ पर आपको GO TO APPLICATION FORM पर क्लिक कर देना है। जैसे कि मैंने आपको बताया सबसे पहले आपको रजिस्टर्ड करने के बाद में लॉग आउट करना है, देन आपको ईमेल आईडी आपका चेक करना है, या फिर आपको आपका पास या फिर आपके पास में जो मोबाइल नंबर होगा वहाँ पर आपको जो है एप्लीकेशन सीक्वेंस नंबर यानी आपका जो है एक यूज़र आईडी दिया जाएगा एंड पासवर्ड दिया जाएगा। उसके बाद में आपको लॉगिन करना है। सिंपली यहाँ पर अभी क्लोज कर देंगे। इसके बाद में जो बाकी के डिटेल्स है इसे एक बार हम लोग यहाँ पर फिलअप कर देंगे। कैटेगरी यहाँ पर आपको मेंशन कर देना है। अगर आप S C, S T, E W S, O B C, U R हो तो इनमें से जो भी कैटेगरी आप बिलोंग करते हो तो वहाँ पर आपको क्लिक कर देना है। फिर हम लोग यहाँ पर एस सी कर देंगे। जेंडर यहाँ पर दे देना है। देन यहाँ पर आपका जो डेट ऑफ बर्थ होगा वो एक बार हम लोग यहाँ पर डाल देंगे। एग्जाम सिटी यहाँ पर डाल देना है। आर यू फिजिकली हैंडीकैप, तो यहाँ पर नो कर देंगे। एक सर्विसमैन आप हो तो ये सारी डिटेल्स आपको यहाँ पर डाल देना है। एंड देन यहाँ पर सेव एंड नेक्स्ट पर क्लिक कर देंगे, ओके कर देंगे। डाटा जो है आपका सक्सेसफुली सेव्ड हो चुका है। देन यहाँ पर आपका एड्रेस आएगा तो यहाँ पर एड्रेस डाल देना है। डिस्ट्रिक्ट यहाँ पर दे देना है। Is permanent address same as present address, तो यस कर देंगे एंड सेव एंड नेक्स्ट पर क्लिक कर देंगे। डेटा जो है आपका यहाँ पर फादर नेम रह गया है तो फादर नेम डाल देंगे। सिंपली इसे सेव कर देंगे। डेटा जो है वो सेव हो चुका है। एंड उसके बाद में यहाँ पर जैसे कि आप देख पाओगे यहाँ पर आपकी एजुकेशनल डिटेल्स यहाँ पर आ जाएगी। तो नेम ऑफ द बोर्ड और काउंसिल, तो आपका दसवीं का यहाँ पर डालना है मैट्रिकुलेशन। तो यहाँ पर आपको जो भी आपके बोर्ड होगा तो वो सर्टिफिकेट में लिखा होगा, तो पुणे बोर्ड होता है महाराष्ट्र में, तो यहाँ पर हम लोग पूना बोर्ड कर देंगे। Year of passing यहाँ पर आपको दे देना है।
इंस्टीट्यूट नेम यहाँ पर डाल देना है। सब्जेक्ट जो थे वो कॉमन सब्जेक्ट थे तो कॉमन यहाँ पर हम लोग डाल देंगे जो दसवीं में होते हैं। Please select any one of the following. तो यहाँ पर परसेंटेज था या सी जी पी ए था तो यहाँ पर परसेंटेज होगा, तो परसेंटेज आपको जितने परसेंटेज हो गए वो परसेंटेज यहाँ पर आपको डाल देना है। उसके बाद में इंटरमीडिएट ट्वेल्थ की यहाँ पर आपको डिटेल्स यहाँ पर इंटर कर देना है। तो यहाँ पर जो है साइंस था एंड यहाँ पर एजुकेशनल डिटेल्स में अगर आपका सीनियर सेकेंडरी क्लास ट्वेल्थ है तो यहाँ पर आपको ये डालना है। अभी देखो यहाँ पर दिक्कत क्या आ रही है, ठीक है। स्पेशलाइजेशन जो था आपका, ईयर आपका जो था ट्वेल्थ आपका जो पास आउट हुआ है वो है 2009। देखो तो यहाँ पर ये दिक्कत आ रही है, year of passing in educational qualification details can not be same और before year of passing in intermediate twelfth details. तो ये दिक्कत आ रही है, तो इसे हम लोग ओके कर देंगे, ऊपर जाएंगे। तो यहाँ पर आपको करना क्या है, यहाँ पर आपको दोनों में से कोई भी एक डिटेल्स यहाँ पर फिलअप करना है। तो ये डिटेल्स जो है फिलहाल हम लोग इसे यहाँ पर नहीं डालेंगे। अभी ये जो डिटेल्स है हम लोग यहाँ पर नीचे डालने वाले हैं, ठीक है। तो अभी यहाँ पर ये डिटेल्स हम लोग डालेंगे। अभी देखते हैं क्या मैसेज आता है। 2009 कर देंगे, इंस्टीट्यूट नेम यहाँ पर आपको डाल देना है एंड यहाँ पर आपको परसेंटेज डाल देना है। ओके, तो दोनों में से कोई भी एक डिटेल्स यहाँ पर आपको डालना है। टेंथ की डिटेल्स डालने के बाद में ये ट्वेल्थ की डिटेल्स में अगर आपका साइंस स्ट्रीम से अगर आप हो और Lab Attendant इस पोस्ट के लिए अगर आप अप्लाई कर रहे हो तो दोनों में से कोई भी एक एजुकेशनल डिटेल्स यहाँ पर आपको इंटर करना है। एंड then other qualification अगर आपका कुछ होगा तो वो यहाँ पर एक को इंटर कर देना है एंड then simply यहाँ पर हम लोग इसे सेव कर देंगे। इसके बाद में डेटा जो है वो आपका सक्सेसफुली सेव्ड हो जाएगा। एंड यहाँ पर सिंपली आपको जो फोटोग्राफ होगा आपका वो यहाँ पर जो है ब्राउज करना है एंड then आपका जो यहाँ पर भी फोटो होगा वो फोटो आपको यहाँ पर इन ओपन कर देंगे। तो ये फोटो यहाँ पर आ चुका है, फोटो अपलोडेड सक्सेसफुली, क्लोज कर देंगे। उसी तरीके से सिग्नेचर भी करना है, साइन को करेंगे, ओपन करेंगे एंड क्लोज करेंगे। तो यहाँ पर अपलोडेड करके आ जाएगा, इसे आने देंगे।
यहाँ पर तब तक P Q seven four B X T, तो ये सिग्नेचर का जैसे कि आप देख पाओगे अपलोडेड हो चुका है। एंड यहाँ पर I agree पर क्लिक करेंगे एंड सबमिट बटन पर क्लिक कर देंगे। Are you sure you want to submit, तो ओके बटन पर आपको क्लिक कर देना है। एंड ये जो है इसे एग्री कर देंगे। एग्री करने के बाद में your application form has submitted successfully, इस तरीके से आपको एक मैसेज यहाँ पर आ जाएगा। इसे क्लोज कर देना है। एंड then एक बार आप यहाँ पर डिटेल्स देख सकते हो एंड इसका प्रिंट भी आप यहाँ पर ले सकते हो। तो यहाँ पर हम लोग अभी फिलहाल इसे लॉग आउट कर देंगे और आपके पास में जो डिटेल्स दी गई है तो उस डिटेल्स के जरिए आप फिर से यहाँ पर user ID and password enter करके यहाँ पर लॉगिन करके एक बारी फिर से चेक कर सकते हो। ये यूज़र आईडी एंड पासवर्ड जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट होगा, क्योंकि जब इसका एडमिट कार्ड आएगा तो वही user ID and password enter करने के बाद में यहाँ पर आपको जो है लॉगिन करना है। Thank you very much guys for watching the video. Please like करिए इस वीडियो को, शेयर करिए अपने फ्रेंड के साथ और चैनल को जरूर से सब्सक्राइब करिए। Thanks for watching.